मोगरे के पौधे पर फरवरी में ये काम करना बेहद ज़रूरी होता है। हर साल फरवरी में मैं ऐसा करती हूँ और फिर पूरे साल मेरे मोगरा में बहुत अच्छी फ्लावरिंग होती रहती है। आप भी ये काम कर लीजिए, ये तीन चार ज़रूरी काम है। सबसे पहली चीज़ क्या होगी कि मोगरे का पौधा जो डोरमेंसी से बाहर आया है उसे रीजुनुएट कैसे करना है, यानी वापस फ्लावरिंग के लिए रेडी कैसे करना है। तो इसमें सबसे पहली जो प्रोसेस है, पहली प्रक्रिया है कि आप अपने मोगरे को ध्यान से देखिए, यदि रूट बाउंड हो रहा है, इस तरीके से जड़ें बहुत ज़्यादा भर गई हैं और मिट्टी ऐसी सख्त हो रही है जो कि दो तीन महीने में हो जाती है, सख्त हो जाती है, बहुत हार्ड हो जाती है, तो सबसे पहले रूट प्रूनिंग करना है। रूट प्रूनिंग भी एक प्रोसेस होता है जो साल में एक बार हमें अपने पौधों को ज़रूर करना चाहिए। रूट प्रूनिंग करने के लिए रूट को नोच करके नहीं हटाना, कोई ऐसी चीज़ नहीं करनी है जिससे कि रूट्स डैमेज हो जाएं, अदरवाइज़ पौधा सर्वाइव तो कर जाएगा लेकिन बहुत टाइम लगता है फिर सर्वाइव करने में। बस ऐसे कट कीजिए और हटा दीजिए जो मैं आपको बता रही हूँ। अब सेकंड चीज़ मोगरे में आप ध्यान देंगे कि कहीं आपके मोगरे का पौधा बाहर से सूखा सूखा तो नहीं लग रहा, एक आध ही डंडी जैसी पतली सी स्टेम रह गई है या पत्तियां बहुत कम हैं, तो अब इसको किस तरीके से वापस जीवंत बनाना है, इसमें सबसे पहले आप क्या करेंगे, इसे आप चेक करके देखिए कि इसकी स्टेम हरी है या नहीं है। यदि स्टेम हरी है दैट मीन्स कि इसे हम अब जीवित कर सकते हैं, इसे हम आप यूँ कह सकते हैं अगले फ्लावरिंग के लिए रेडी कर सकते हैं। किसी भी चीज़ से, ब्लेड की सहायता से या नाखून से इस तरीके से कट करने पर, खुरचने पर आप देखेंगे कि इसमें ग्रीनिश है अंदर स्टेम, दैट मीन्स कि ऊपर से ये ड्राई दिख रहा है लेकिन अंदर से हरा है, तो इसे बहुत जल्दी सर्वाइव कराया जा सकता है और ये स्प्रिंग ही सबसे बेस्ट सीज़न हो जा होता है। तो ये दो ज़रूरी काम है जो फैब में करेंगे। अब तीसरी ज़रूरी चीज़ क्या है, पौधे की गुड़ाई और प्रूनिंग। जो मोगरा है ये आपको पता है कैंची की सहायता से भी बहुत अच्छे से ग्रो करता है। मोगरे को यदि आप खाद कम भी देते हैं और ये दो चार चीज़ें ध्यान रखते हैं, यानी कि सॉफ्ट प्रूनिंग करते रहते हैं, तो मोगरा बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। लेकिन फैब में आप डीप प्रूनिंग कर सकते हैं, कट कर सकते हैं और अपने पौधे को शेप दे सकते हैं। एक चीज़ और ध्यान रखना है कि कहीं आपके मोगरे का पौधा जो है उसकी पत्तियां पीली तो नहीं हो रही हैं। जैसे देखिए मेरे दो मोगरे की पत्तियां हरी हैं और एक की बहुत ही येलोइश है। इसका ये मतलब हुआ कि न्यूट्रिशन की कमी है, मैग्नीशियम की कमी है आपके पौधे में, जिस वजह से कि पत्तियां बहुत पीली हो रही हैं। पहले मैं ये दिखाती हूँ कि कट कैसे करना है। कट करना आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कितनी लंबाई आप रखना चाहते हैं अपने पौधे की। मैं यहाँ से कट करूँगी। और एक चीज़ और है, कट करने के बाद यदि ये थोड़ी पुरानी स्टेम है, छः महीने पुरानी, तो इसे आप मिट्टी में बस ऐसे ही मिट्टी में दबा दीजिए, ये बहुत जल्दी ग्रो होने लगता है। मोगरे को यदि आप कटिंग से ग्रो करना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये स्प्रिंग का सीज़न बहुत ही अच्छा होता है। रेनी सीज़न में यदि ग्रो नहीं कर पाए हैं तो फिर आप स्प्रिंग में ग्रो कर लीजिए।
अब आपको चाहिए फिटकरी एलम, बहुत आसानी से आपको मिल जाएगा किसी भी ग्रॉसरी शॉप पर। एलम ले आइए और इतना बड़ा टुकड़ा आपको पानी में डालना है, इसे बड़ा भी टुकड़ा ले सकते हैं। उसके पानी आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए, मैं ग्लास में डाल करके दिखा रही हूँ। ये फिटकरी क्या करता है और क्यों ये पौधों के लिए ज़रूरी है, पहले मैं ये बता देती हूँ कि इसकी क्वालिटी क्या है। देखिए, पेड़ पौधों के लिए फिटकरी एक कीटनाशक है और कई सारे रिसर्च में ये पाया गया है कि आपके किसी पेड़ या पौधे में कीड़े लग रहे हैं या चींटी लग रही है या पौधा फ्लावरिंग नहीं कर रहा या पौधे को आप रीजनरेट करना चाहते हैं तो फिटकरी से आप कर सकते हैं। दूसरी जो चीज़ है ये है वर्मी कंपोस्ट। वर्मी कंपोस्ट का पैकेट मैं आज ही लेकर के आई हूँ, आप भी वर्मी कंपोस्ट खरीद सकते हैं, सस्ती सी खाद होती है, नर्सरी से ले लीजिए। और यदि वर्मी कंपोस्ट नहीं है और काउडंग मैन्योर है, अच्छा किसी व्यूअर ने पूछा था कि फ्रेश काउडंग यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल भी नहीं यूज़ करना है। हमेशा छः महीने साल भर पुरानी गाय के गोबर की खाद ही आप इस्तेमाल करेंगे। दो चम्मच डालिए और पानी मैंने ढाई लीटर के करीब लिया है मेरे तीन गमलों के लिए। दस मिनट के अंदर ये फिटकरी जो है ये अपना रंग छोड़ने लगेगा और कुछ इस तरीके का हो जाएगा और फिर आप इसे निकाल लीजिए। इसे बहुत ज़्यादा इसमें घुला के नहीं रखना है, यानी कि यदि किसी को ये लगता है कि इसकी मात्रा ज़्यादा कम हो जाती है तो टेन मिनट्स आप घड़ी देख करके रखिए और फिर इसे पानी में कुछ इस तरीके से डिज़ोल्व कर दीजिए और फिर फिटकरी को निकाल करके वापस रख दीजिए और इस पानी को इसमें मिक्स कर लीजिए। अब ये एक बहुत ही बढ़िया खाद बन के तैयार हो गया। वर्मी कंपोस्ट तो हर महीने आपको अपने पौधे को देना चाहिए, ये पौधे के लिए वरदान है। इसके बिना खाद, इस खाद के बिना आपके पौधे ग्रो तो कर जाते हैं, लेकिन जो बेसिक इनिशियल एक रिक्वायरमेंट होती है पौधे की वो काउडंग मैन्योर या वर्मी कंपोस्ट होती है। अब ये फिटकरी यूज़ करने के लिए मैंने क्यों बोला कि गमले की मिट्टी को वापस से आप यूँ कह सकते हैं कि जो खाद आप दे रहे हैं उसे इनटेक कैपेसिटी को बढ़ाने के लिए ये फिटकरी बहुत मदद करेगा। तो जो पौधे डोरमेंसी से बाहर आए हैं उनको यदि इस तरीके से आप फिटकरी का पानी दे देते हैं तो आप देखेंगे कि पौधा बहुत जल्दी जो भी खाद आप दे रहे हैं उसे ले रहा है, प्रोसेस जल्दी कर रहा है, रिजल्ट जल्दी दे रहा है। तो तीन महीने पर इसे रिपीट करना है फिटकरी वाले खाद को, मैं जाहिर है आगे बताऊंगी ही। और वर्मी कंपोस्ट तो हर महीने आप डायरेक्टली एक एक चम्मच अपने पौधे में डाल सकते हैं। अब ये जो पत्तियां जो येलोइश हो रही हैं ये ग्रीन करने के लिए ये जो वर्मी कंपोस्ट है और ये जो फिटकरी है ये दोनों ही फ़ायदा करेगा। और ये दोनों के इस्तेमाल के बाद भी आपको लगता है कि पत्तियां येलो हो रही हैं तो आप ये कर सकते हैं कि एक चम्मच एप्सम सॉल्ट ले करके और आप उससे स्प्रे कर दीजिए पानी में डाल करके, बहुत जल्दी मैग्नीशियम की कमी को ये पूरा कर देगा और न्यू न्यू ग्रोथ आने लगेंगी। इस अब कई लोगों की क्वेरी है कि वाटरिंग कब करना है मोगरा को। मोगरा को वाटरिंग हर एक दो दिनों पे आप कर सकते हैं और गर्मियों में डेली करना होगा।
मोगरा क्योंकि गुच्छों में फ्लावरिंग करता है, पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है, लेकिन वेल ड्रेन यदि सॉइल है, यानी कि 50% गार्डन सॉइल में यदि आप 30% सैंड और बाकी के रेशियो में कंपोस्ट मिलाकर लगा देते हैं तो एक वेल ड्रेन सॉइल तैयार हो जाती है। मोगरा को हमेशा 8 से 10 इंच के कंटेनर में लगाइए। यदि आपने ज़मीन में लगा रखा है तो फिर ये खाद आप चारों तरफ से गुड़ाई करके दे सकते हैं। तो पानी अभी फैब से लेकर मार्च तक अभी 2-3 दिनों पर दीजिए, फिर गर्मियाँ बढ़ेंगी तो आप डेली वाटरिंग कीजिए। ये जो फिटकरी वाला पानी है इसे आप यदि अभी दे देते हैं तो फिर इसे फिटकरी का इस्तेमाल 3 महीने के बाद ही करना है और इस पानी से स्प्रे नहीं करना है। इससे आप देखेंगे कि पौधे पर कोई फंगस का भी अटैक हो रहा है तो उससे भी ये प्रोटेक्शन देगा, यानी कि आपके पौधे को सुरक्षा देगा। मोगरे के पौधे को अभी आप इस तरीके से फैब में रेडी कर लीजिए। मार्च के अंत अंत तक ज़रूर आपके पौधे पर फ्लावरिंग शुरू हो जाएगी। और हाँ, गुड़ाई करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद।